Hello everyone, welcome back to my channel. So आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक Makeup tutorial जो कि मैंने अपने स्टूडेंट को सिखाया है। तो क्लास चल रही थी तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस वीडियो को बना लूँ और यूट्यूब पे शेयर कर दूँ। तो चलिए फटाफट से हम अपना Makeup स्टार्ट करते हैं। और वीडियो में होने वाला है GIVEAWAY से रिलेटेड क्वेश्चन, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, कहीं पर भी पूछा जा सकता है GIVEAWAY का क्वेश्चन। तो तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सबसे पहले इनकी स्किन को क्लीन कर लिया था और फिर उसके बाद मैंने टोनर लगाया है गुड वाइब्स का। तो step by step मैं सारे ही प्रोडक्ट भी बताऊंगी। अब मैंने यहाँ पर सीरम ले लिया है क्योंकि ये Makeup लुक जो मैं आपको सिखा रही हूँ ये है विंटर्स के लिए लॉन्ग लास्टिंग Makeup, तो इसलिए मैं सीरम ले रही हूँ। सीरम से हमारी स्किन मॉइस्चराइज होती है और बहुत अच्छे से नरिशमेंट भी मिलता है। आप इस तरह से अप्लाई कीजिए सीरम को, जिस तरह से मैं वीडियो में आपको दिखा रही हूँ। एंड यहाँ पर हमारी स्किन तैयार हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे आई Makeup स्टार्ट करूँगी, जिसके लिए मैंने एल्फ कॉस्मेटिक का लिक्विड कंसीलर लिया। तो आज हम जो आई Makeup करने जा रहे हैं वो half cut crease eye makeup है। अगर आप बिगिनर्स हैं, अपना सैलून रन कर रहे हो, तो आप इस तरह की आई Makeup क्रिएट कर सकते हैं अपने क्लाइंट पर भी या अपने मॉडल पे आप वर्क करना स्टार्ट कर रहे हैं, अपने स्टूडेंट को सिखाते हैं, तो यहाँ से आप इस तरह से वीडियोस को आप देखकर आप अपने स्टूडेंट को सिखा सकते हैं। अब हम आईब्रो पेंसिल की हेल्प से इनकी आईब्रोज़ को हल्का सा शेप देंगे। इनकी आईब्रोज़ जो है ऑलरेडी काफ़ी डार्क हैं, तो सिर्फ शेप देनी है, उस हिसाब से हम इनको थोड़ा सा कंप्लीट करेंगे इनको। अब हम अपना आई Makeup स्टार्ट करते हैं। तो मैंने जो आई शेडो लिया है वो Makeup रेवोल्यूशन का आई शेडो पैलेट लिया है। काफ़ी पिगमेंटेड पैलेट है ये, और इसमें से मैंने डार्क ब्राउन शेड लिया है। आज का जो आई Makeup है half Cut crease है, तो हम जो कॉर्नर वाला जो शेड लेंगे वो डार्कर शेड लेंगे और फ्रंट पर हम कोई भी लाइट शेड लेंगे जो कि सिमर हो सकता है। तो इस तरह से हम half Cut crease अपना आई Makeup कंप्लीट करेंगे। तो देखिए मैं किस तरह से ब्लेंड कर रही हूँ। एंड अब मैंने यहाँ पर डार्क ग्रीन शेड का आई शेडो लिया है और उसे मैं उसी जगह पर लगा रही हूँ जहाँ पे मैंने ब्राउन शेड लिया था, उसे थोड़ा आगे की साइड में, जिससे कि यहाँ पे हमें टू कलर का एक अच्छा सा शेड मिल जाए। तो देखिए मैं जस्ट आउटर कॉर्नर की तरफ इसको ब्लेंड कर रही हूँ।
तो ये जो आई makeup है मैं बिगिनर्स के लिए क्रिएट कर रही हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर क्रीज़ एरिया के ऊपर जो भी मैंने ट्रांजिशन शेड लिया है, वही शेड है जो मैंने आउटर कॉर्नर पे लगाए थे, उसी को हल्का सा स्प्रेड कर दिया है। मैंने कोई अलग से कोई ट्रांजिशन शेड नहीं लिया है। अब जो मेरा वाइट शेड का जो आई पे जो एरिया बचा हुआ है, आप देखिए, आप अगर अच्छा Makeup कर लेते हैं तो आप इस पर कंसीलर लगाइए अच्छे से और एक क्रीज़ एरिया डिफाइन कीजिए। लेकिन मैं यहाँ पे बिगनर्स के लिए सिखा रही हूँ तो मैंने यहाँ पर जो मेरा एरिया जहाँ पे आप कंसीलर दिख रहा है ऑलरेडी तो उसी एरिया पर मैंने एक लाइट शेड का आई शेडो लिया है, जिससे कि मैं इसके ऊपर जो भी मैं पिगमेंट या ग्लिटर या मैं सिमर शेड लगाना चाहूँगी आगे तो सेम इसके ऊपर लगेगा तो वो बहुत अच्छे से उसका जो शेड है वो भर कर आएगा। हमें डायरेक्ट कोई भी ग्लिटर नहीं लगाना चाहिए, उससे पहले हमें उसके ही शेड का कोई मैट आई शेडो लगाना चाहिए उसके नीचे, तब जाकर हमें ऊपर ग्लिटर या सिमर शेड हमें अप्लाई करना चाहिए। तो देखिए किस तरह से मैं कर रही हूँ, यहाँ पे क्रीज भी अच्छे से डिफाइन हो चुकी है।
एंड मैं यहाँ पर एक क्रोम आई शेडो ले रही हूँ जो कि लिक्विड आई शेडो है। इसका जो ब्रांड है मुझे नेम याद नहीं है, बट मैं ये लिक्विड क्रोम आई शेडो है। इसमें मल्टी टाइप की शाइनिंग्स इसमें दिखती हैं। तो देखिए मैं इसको किस तरह से अप्लाई कर रही हूँ और वहाँ लगा रही हूँ जहाँ पे मैंने सिर्फ जो मैट शेड लगाया था, तो जिससे कि मेरी जो क्रीज़ है काफ़ी अच्छे से डिफाइन हो सके।
अब मैं यहाँ पर आईलाइनर लगा लूँगी और आईलाइनर लगाने के बाद अब मैं इनका फेस Makeup स्टार्ट करूँगी। तो उसके लिए मैंने ले लिया है एले गर्ल का ऑरेंज कलर करेक्टर, जहाँ पर भी मुझे इनकी पिगमेंटेशन दिख रही है और जहाँ पे भी इनकी पिंपल मार्क हैं तो उस पर मैं इसको लगाऊँगी जिससे कि इनका जो डिस्कलरेशन है वो मैनेज हो सके। अब हमने जहाँ पर ऑरेंज कलर करेक्टर लगाया था वहाँ पर एक ऐसा शेड लेंगे जो इनकी स्किन से एक शेड डार्कर हो, तो उस एरिया पर लगाएँगे जहाँ पे हमने ऑरेंज कलर करेक्टर लगाया था, जिससे कि जो हमारा ऑरेंज कलर करेक्टर है और जो ऊपर का जो हम शेड लगा रहे हैं वो इनकी स्किन टोन में एग्जैक्टली आ जाए, तो इस तरह का लगाएँगे। इसी के बाद हम फाइनल में जो भी फाउंडेशन लेना चाह रहे हैं वो लेंगे। तो देखिए कितना अच्छे से ये मैनेज हो चुका है, तो वो शेड जो है वो हमारी स्किन टोन में आ चुका है। एंड फ्रेंड्स, हमें ब्लेंडिंग बहुत हल्के हाथों से करनी होती है। जब भी हम कोई भी कलर करेक्टर ब्लेंड करते हैं तो बहुत ही हल्के हाथों से करनी चाहिए, वो हमारी स्किन के अदर एरिया पर ना जाए। सिर्फ जहाँ पर प्रॉब्लम है, जहाँ पे डिस्कलरेशन है, सिर्फ वहाँ पर ही हमें ब्लेंड करना है। जिस तरह से मैं कर रही हूँ, काफ़ी लाइट हैंड से कर रही हूँ मैं।
एंड यहाँ पर मैंने इनकी स्किन टोन का एक फाउंडेशन शेड बनाया है, दो फाउंडेशन को मिला के, जो कि मैंने फिटमी के दो शेड लिए थे। तो इसको हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। और अगर आपको मैं एक टिप देना चाहूँ तो अगर आप अपने Makeup को बहुत ही लॉन्ग लास्ट करना चाहते हैं तो आप इसमें सेटिंग मिस्ट जो होता है उसको भी आप फाउंडेशन अप्लाई करने के बाद आप लगाकर ब्लेंड कीजिए तो आपका जो Makeup है वो अच्छे से स्टे करता है, काफ़ी लॉन्ग टाइम तक स्टे करेगा। एंड देखिए ब्लेंड कर दूँगी मैं यहाँ पर इनके फाउंडेशन को। फ्रेंड चैनल पे GIVEAWAY स्टार्ट हो चुका है तो GIVEAWAY की वीडियो देखना ज़रूर और GIVEAWAY में पार्टिसिपेट भी कीजिएगा। अगली वीडियो में GIVEAWAY के गिफ्ट रिवील होने वाले हैं तो उसके लिए भी बने रहिए। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर इनके बेस को लूज़ पाउडर की हेल्प से सेट कर दिया था, क्योंकि मैं ये जो Makeup है मैं अभी थोड़ा इस सीज़न में कर रही हूँ, सितंबर में किया है। तो अक्टूबर नवंबर में आप करोगे इस Makeup को तो थोड़ा सा आप इसमें लूज़ पाउडर ना लीजिएगा, कॉम्पैक्ट की हेल्प से ही सेट कीजिएगा। तो अब मैं यहाँ पर कॉन्टोरिंग लगाऊंगी। तो कॉन्टोरिंग के लिए मैंने यहाँ पर एक ब्राउन शेड का पाउडर कंटूर लिया है। आप लिक्विड कंटूर भी ले सकते हैं। तो मैंने पाउडर कंटूरिंग की है। आप देखिए किस तरह से हम यहाँ पे कंटूरिंग करते हैं और मैं यहाँ पे अपने स्टूडेंट को समझा रही हूँ कि हम कंटूरिंग में किस कहाँ तक हमें ये जो शेड है कंटूरिंग का अप्लाई करना होता है, then blend हमें ऊपर की साइड में करना होता है।
कॉन्टोरिंग हम इसलिए करते हैं कि अगर हमारे फेस पे कोई फीचर शार्प नहीं है, हमें यहाँ पे कट्स देने हैं, हैवी फेस है वहाँ कट्स देने हैं, तो हम उसके लिए हम कॉन्टोरिंग का यूज़ करते हैं। और अगर आपसे कॉन्टोरिंग सेट ज़्यादा लग जाता है, जिस तरह से आप देख रहे हैं इस साइड में हमने ज़्यादा लगाया है इस वजह से क्योंकि हम स्टूडेंट को सिखा रहे हैं, तो उसको हम कैसे सही करते हैं आगे वीडियो में ये भी बताया जाएगा। ब्लेंडिंग प्रॉपर अच्छी तरह से करना चाहिए। अब देखिए अगर जहाँ पर कॉन्टोरिंग सेट ज़्यादा लग जाता है तो हम ब्यूटी ब्लेंडर लेंगे और उसकी हेल्प से हल्का हल्का उसे ब्लेंड कर देंगे, जिससे कि जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है वो हमारे ब्यूटी ब्लेंडर पे आ जाएगा और हमारा जो नेचुरल फिनिश आएगी कॉन्टोरिंग सेट की। देन मैं यहाँ पर एक ब्लशर लूँगी। इनके ब्लशर जो मैं पिंक शेड में ब्लशर लगाने जा रही हूँ, तो ब्लशर भी हम कॉन्टोरिंग के जस्ट ऊपर लगाते हैं। तो देखिए किस तरह से मैं अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि इनके फेस पर पिंपल हैं और पिंपल मार्क हैं तो ब्लशर ही हम ज़्यादा लगा सकते हैं। हमें हाइलाइटर थोड़ा अवॉइड करना चाहिए, तो हाइलाइटर मैंने बहुत कम लगाया है। आप देखिए कितना करीब से देखिए कि इनका जो बेस है काफ़ी अच्छा है, और क्योंकि पिंपल हैं तो पिंपल को देखिए कोई भी नहीं बिठा सकता है। जो भी नेचुरल चीज़ें हैं वो आपके फेस पे आफ्टर Makeup भी विजिबल होती हैं, बस हम उनको थोड़ा सा मिनिमाइज़ कर सकते हैं। और देखिए किस तरह से इनका जो ब्लशर है अच्छा लग रहा है। इनका आई Makeup आपको कैसा लगा वो भी बताइएगा। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर इनके जो भी एरियाज़ हैं जहाँ पे मेरे को फेस पर हाईलाइट करना है तो मैं वहाँ पे कंसीलर लूँगी। तो मेरे पास जो कंसीलर था वो काफ़ी लाइट शेड में था, काफ़ी फेयर टोन में था। उसको हम कैसे इनकी स्किन टोन के लिए बना सकते हैं, तो मैंने पहले उसके दो ड्रॉप ले ली हैं एंड उसके बाद मैंने कोई भी ऐसा फाउंडेशन जो इनकी स्किन टोन से एक या दो शेड डार्कर हो, उसको मिक्स कर लेंगे तो हमें एक अच्छा सा कंसीलर मिल जाएगा और हम उसको कंसीलर हाइलाइटर भी बोल सकते हैं। तो देखिए हमारा काफ़ी अच्छा शेड बन गया है। इससे हम अंडर आई एरिया के नीचे अपना जहाँ पे हमें टी जोन एरिया पर हम अप्लाई करेंगे तो जहाँ पर हमें हाइलाइटर लगाना हो तो होता है, वहाँ पर हम कंसीलर लगाते हैं जिससे कि हमारा जो हाइलाइटिंग पॉइंट्स है और अच्छे से हाईलाइट हो सके। एंड कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड कर देंगे एंड नेक एरिया को भी हम कंसीलर की हेल्प से थोड़ा सा ब्लेंड कर देंगे जिससे कि फेस और नेक एरिया हमारा इक्वल दिखे। एंड इसके बाद हम हाइलाइटर लगाएँगे। हाइलाइटर जो इनकी स्किन टोन पे गोल्डन कलर में अच्छा लगेगा तो मैंने वही शेड लिया है, हल्का सा रोज़ गोल्ड शेड है यहाँ पर तो मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर दिया है इनके। एंड यहाँ पर मैं इनकी नोज़ कॉन्टोरिंग कर रही हूँ जो कि पाउडर कंटोर है।
तो फ्रेंड्स, बात करते हैं आज के GIVEAWAY क्वेश्चन की। तो आज का जो GIVEAWAY क्वेश्चन है वो ये है कि इस Makeup लुक में मैंने यहाँ पर क्या-क्या प्रोडक्ट यूज़ किए हैं इस Makeup लुक को क्रिएट करने के लिए, उन सभी का नाम आप मुझे इंस्टा पे डीएम करके बताना। तो यही था आज का GIVEAWAY क्वेश्चन। आई होप कि आपने GIVEAWAY में पार्टिसिपेट किया होगा। तो फ्रेंड्स, लास्ट में हम यहाँ पर इनके लिपस्टिक लगाने के बाद फुल फेस पर हम Makeup सेटिंग स्प्रे लगा देंगे। एंड आप देखिए ये है मेरा फाइनल लुक। एंड।